नमस्कार दर्शक्मितों स्वागत छे आपनों मार्व वीषश् कारेक्रम मां के जर्ए वाथ करिये छे एक महतवाना मुद्दा नी जर्एवा मुद्दा नी के जर्एक जर्ए दिश मीत मांडिय मार्श चेके जे मुद्धा द्वारा आप हमेशा सतर्क रहो ये मुद्धाना संपर्क मा रहो और शू चाली रहो चे राजकारण मा ये जोता रहो सिवसे नाम फूटना कारणी राजकिये पारो एक वार फरीथी उपर चड़ी गया चे रिपोर्ट ना मुझा उद्धव ठाकरे नी अपिल बाद पन पार्टी ना वदू साथ धारस अब बढ़वा खोर थाई गया चे गुवा हाटी पहुची गया चे एकना सिंदे एकना सिं अंदोस्तान और भारत जे नामने कदाज वागोडी रहुचे उँएकना सिंदे पोते पुताना समर्थको लई अनि पहला व्या गुजरात गुजरात नी अंदर पोते रोकाया सूरत मा सूरत थी गुवा हटी पहुचा चने जे रित एक गुवा हँची पहुच्या पची आ साथ बढ़वा खोरो साथे बे अपक्स ना जे MLA छे एपन गुवा हाटी पहुची गया छे आ दर्म्यान उद्धव ठाकरे आजे सवारे 1130 स्वागे सीव सेना ना दारा सब्यों नी बेठक बोलावी हती मीडिया रिपोर्टर्स मुझे बुध्वार रातरे सीव सेना ना वधू साथ दारा सब्यों गुवा हाटी नी रेडिसान ब्लीव होटल मों गया हाता ने सिंदे ना जुथम जुडा माटे तैयारी बतावियाती वली आ चर्चा एवी छे के बेजे अपक्सना धारा सब्यों छे एपाण गुवा हाटी पहुची गया ता जानवा मों आविरयो छे के आ साथ धारा सब्यों महराष्ट बीजेपी अध्यक्स चंद्रकांत पाटिल आने सुरत्थी गुवा हाटी जवा माटे रवाना थे गय अने सिंदे ना जुथमा सामिल थाई शके छे जो आम थशे तो सिंदे साथे सीव सेना ना धारा सब्यों नी संख्या वदीने चत्रिस ताई जसे लेके संख्या माँ वधार हो थाई रहो छे आपने जोई रहाचे इरी ते के रोज संख्या माँ वधार हो थाई रहो छे जि पंड संख्या अलग जवा मड़ें। यहां कई शेकाई के एक नाथ सिंदे नी जे वनजार छे वनथम भी वनजार छे ने यहांनी अंदर रोज एक नव मोती परोवातू जाएचे। आम जोवा जहिए तो एकना सिंदे खुब सरस रिते आयोजन बद्ध रिते आखुब प्लानिंग कर्यू है यह पन जोवा मड़ी रही तेरे वात ए जोवा नी रही के शुथ से आगर केवी रिते गरमा से राजकारण कौन बाजी मारी जसे कौने मनल से जित अने कौने मल से मात आप बदा घणा बदा सवालो के टीवी नियूज गुजराती लए ने आवी चे आपनी समक्स आमें हमेशा यहो प्रहत्न करिये चिये कि जे प्रहत्न द्वारा KTV News गुजराती हमेशा आपने राखे चे आगल त्यारे जोवानु ये रहिऊ दर्शक मित्रो के राजकारण नी अंदर जारे आऊ बने चे त्यारे आखोद देश एक मीट माडी ने बैठो होई चे क्यम के राजकारण खुद एक सर्टेन वस्तू न थी राजकारण एक पोतेज एक अलग वस्तू होई चे आप जानोचो राजकारण नी अंदर कोई पन वस्तू तेर रह शक्ती नते कदाच वाद करिये कदाच वाद करिये तो वात वाद करवा जय रहा चे एक वा cruise 31 जारे याशे एक एवा व्यक्ती तो हनी येवा एक एक युवांतु न कई शकाय पन जेने मशाल हाथमा पकड़ी छेने लएने आगल निकड़िया चे एवा एक व्यक्ति नी तो आओ जो ये कौन छे आएक ना सिंदे याने केवी रिते करी रहा चे काम जे संदे नो जन्मनों फेब्लुआरी 1964 मा थलो हतो तेव महरास्ट्र ना सतारा जिल्ला ना पहाडी जवाली तालू कामा रहता हाता परन्तु तेमनी कर्म भूमी थाने हाती सर्वात्मा सिंदे थाने मा रिक्षा चलावता हाता सिवसेनाना कदावर नेता आनंद दिगे थी प्रभावित थाईने तेव सिवसेना आजोडाया हाता पहला सिवसेनाना साखा प्रमुक अने पची थाने म्यूसिपल ना कॉर्परेटर तरीके चूटाया हाता दिक्रा दिक्रीना बोध पची सिंदे राजनी की छोडवानों सिवसेनाना अग्रणिया नेता ना बनी जाया अचानक 26 ओगस्ट 2001 मा एक एकसिडेंट मा दिगे नू मोत थाईव हातू तेमना मोत ने गणा लोकु आजे पण हत्या माने शे ताजे तर्माज दिगे ना मोत पर मराठी मा धर्मवीर नाम नी एक फिल्म आवी हती दिगे धर्मवीर नाम थी पण प्रख्या थाता सिंदे पन तेमना गुरु नी जेम जनता ना नेता रहा वर्ष 2004 मा पहली वाल धारा सभ्य बन्या त्यार पछी पाचर वड़ी ने नती जोयू जोत जोत मा थाणे मा एवो वर्चस्व जमावी लिधू के राजनी तुनू केंद्र बनी गया 2009, 2004 और 2009 मा विधान सभा चुटनी जित्या मंतीर पद पर हता त्यार सिंदे पासे हम्मेसा महत्व नुपद रहुू वर्च 2004 मा फडण विस सरकार मा PWD ना मंत्री रहा त्यार पची 2009 मा सिंदे जाहर स्वास्त अने परिवार कल्यान अने नगर विकास मंत्रालाईनी जवाब धारी संभाडी महराष्ट मा सामानी रिते CMA विभाग तेमनी पासे रागता होय शरू पोता नुँ वर्चस्व वधार्वा माटे सिंदे तेमना दिक्राने पन मेदार माउतार्या व्यवश्राय डोक्टर श्रीकांत सिंदे कल्यान लोकसबा सीट ना सान सत्छे एउपन मानवामा आवे छे कि सिंदे ना बढ़वा खोर थवा पाचर तेमना दिक्रा स्रीकांत नो हाथ छे स्रीकांत नो गईवू छे कि भाजब साथे तेमना राजकारण नो भविस्य सारू छे भाजबेपन खासकरी ने पूर्व मुख्यमंतरी देवेंद्र फडण वीष ने एकनात सिंदे ने अंदर खाने हम्मेसा ताकत वरज बनाव्या छे फडण वीष जानता हाता कि उद्धव ठाकरे सामे बढ़वा खोरी करवा मा सिंदेज मजबूत कड़ी छे महरास्ट ना जिल्ला थाने थी राजनेती नी सर्वात करनार सिंदे ने उद्धव ठाकरे ना मेसेंजर एटले के दूत कहवा मा आवे छे जारे पन कोई जिल्ला मा राजकिय संकट आवे त्यारे सिंदेज एनो उके लावता हता चला बे वर्स्तमा मुख्य मंत्री उद्धव ठाकरे कोई मोटी बैठाक नती करी औने ना वदारे धारसब्यों साथे मुलाकात करे छे ठाकरेनी जग्याए सिंदेज धारसब्योंने मडता औने थेमनी समस्यानो उके लावता आम तेमने अंदर खाने सिवसीना धारसभ्योंनों विश्वास छेतियों अने बड़वा खूरी माटे तैयार कर्या ब्यूरो रिपोर्ट के टीवी न्यूस गुजराती हूँत गुजराती सिवस्वेशन शिय्वाद्र खाने सिर्फ लिपोर्ट के टीवी न्यूस गुजराती नो हम्मेशा एक वह आदर रहें छेकर आपनी समक्ष मुकी सके अमारों आज इनानो सर्खो प्रयास आतो एक आपने कदाज पसंद आवेवेवेसे पंठ दर्शक मित्रों वाद करिए एक सामान्य व्यक्ति थी शरुआत करीने ये रिते जणा वे एक पोते रिक्षा ड्राईवर हता पछी प्रभावी थेया सिव सेना थी दिमेए सिव सेनानी रेलियो मा जवावा मने सिव सेनाना कारियो मा कारिय करवा लाग्या अने कोई नी नजरे चडिवे जे रिते आपड़े कईये छे ने के पुत्र ना लक्षन पार्णा मा एवी रिते एवक दे घणा बधा सेवको असे जे सेवा करता आसे पण कदाच आ एकना सिंदे एना थी कदाच अलग नाम तरी आवियो शे त्यारेज कदाच कई शकाए के कोई नी नजरे चड़या आसे न मतदान्नी वात न थी करतो पण मतदाच सिवाय पण घणी बदी वातो कर भी पड़े छे तो आज चर्चाने आगल वजय था मारी साथे जुड़े गया चे महारा सहयोगी दिपक अने ललन सिंगी स्वागत है ललन सिंगी आपका ललन सिंगी पहला प्रश्णा आपसे यह पूछना चाहूंगा कि जिस तरकी राजनिती हो रही है माहराष्ट में जो अभी चल रहा है एक विशलेशक के हिसाब से आप उसका मुल्यांकन कैसे करेंगे कि जो आज के डेट में यह मान के चलते हैं कि वो पूरी तौर पे अपने आपको महासक्ति के तौर पे कायम कर दिया है महाराष्ट के स्यासी संक्ट पर मैं मान के चलता हूं कि उद्वर ठाकरिसाथ की चिती बहुत ही नाजू को चुछी है इसमें कोई शक्वी कि जो उद्वर स्रकार के पास जो हालात है वो बहुमत से बहुत पीचे जा चुका है यहां तक मेरा अपना सोच है सभी को पता चल अपने महासक्ती बीजीपी के साथ मिलकर सरकार काइम कर सकते हैं लेकिन राजीति में कोई भी चीज असम्भाव या पूरी तोर पे हम तन्फरम नहीं हो सकते क्योंकि हालात मौके के अमसार अपने सौर्फ के अमसार बद्दी होती रहती है एक बात साफ है एकनात सिंदे सा अब जो हैं इन्होंने बड़ी सोच से चानक के बुद्धी से और बहुत समझदारी से हर कदम को चला है जैसे ही हो सूरत में आए और सूरत से जैसी वहाड़ी पहुंचे तो आप देखिए कि धीरे धीरे उनकी जो स्ट्रेंट दोते आई बामत के तरफ तरफ मतलब अब व इधान सवा अजक्ष को ये बता सकते हैं कि हम दो क्याई इस्टिटी में हैं और हमें किसी भी तरह से आप डिस्कुली नहीं कर सकते हैं एक नमबर दूसरी नमबर मैं ये कहना चाहता हूं कि उद्धर सरकात अब किसी भी हालत में उनके पास बड़ी मुश्कित से सत्रह हैं जो संजय रावर जी वो अब अजीबों गरीब ब्यान दे रहे हैं उनका कहना है कि ये पूरे हमारे विद्धाय को गौहाटी के अंदर अपहरन करके सिंजर साथ में रखा हुआ है ये सब बाते राजिती में खंकी रहती हैं सच बात यह है कि एक घंटे पहले उन्हों ने पूर्व तो गिराब के साथ और उन्हों ने धरसाया है और अभी गौवर्णर साब को चिकी वो बेज रहे हैं जिसमें इंडिविज्विज्व कि करें क्योंकि जो राजपाल साब हैं वो हास्पिकल से पहुंचने वाले हैं और हो सकता है कि जो रात में और सुवेरे होते होते ये जो प्रकिरिया है एमले के जानकारी और उसको पॉन्फिलेंट होने के लिए जी वो गौवर्णर साब अपनी प्रकिरिया को आगे पराते ह है अजीब पवार साफ तरफ पवार साफ और कॉंग्रिस यह सभी अपने अपने तरीके से अपने स्टेंड को ले रहे हैं और उन्होंने भी कहा है कि हम फ्लोर के ऊपर अपनी बहमत को सीड़ करें लेकिन जो आंक्रे की गलीग है और साफ लगता है कि एक नाथ सिंदे पूरी तर पे पीजी पी के साथ अपने आप को अपने वजूद को पुरी तर पे कायम करने की इसमें कोई सक रही है और अब सरफ पौर साफ का जो कॉंग्रेंस हुआ है उसमें उनका यहीं कहना है कि हम फ्लोर के ऊपर अपने आपको बहमत और अपनी स्टेंड को मजबूत जिका पाएंगे लेकिन मैरा अपना सोच है कि किसी भी आलत में अब उदाव ठाकरे साथ के पर पिस्टिती नहीं है कि वो अपने आप बहमत को जाहिर कर दें उनका एक ही चीजी है वो चाहते हैं कि जो एमले हैं बहाती से आजाएं और बाला साहर के नाम पे हमारी पिस्टिती कै से भी एक तरह से बज़ जा है लेकिन यह उमीद नहीं कर सकते क्योंकि जो ठारे के एकनाफ जिंदे हैं वो बहुत बहुत समझदार चानद के हैं उन्होंने हर चाल सत्रंज का अपने तरीके से खिला है और अपने आप में पूरी तौर पे मद्मीती के साथ वो गुहाती मे अपने चाल को आगे बढ़ा रहे हैं और सबसे बड़ी चीश इसमें अपरतक्ष या परतक्ष जो मानिए वीजी की पूरी तौर पे उनके साथ है और यही सबसे बड़ा कारण है इन्होंने एक चीज़ था कि मैं पकासी से निक हूँ और हम हिंदुत के उपर चल रहे हमार जो सिधांत है उसको लेकर चल रहे हैं जो सर्जिकल अटेक वीजी पी ने किया था वो हमारे जहन में है और हम किसी भी आलत में हम हिंदुत को और राष्ट को सबसे सरवपड़ी लगते हैं और हमारा जो सोच है वो सिष्षेना का है और हम ही सिष्षेना किसके पास जाएग इसकी भी लगाई शुरू हो चिकी है जी जी बहुत शुक्रिया जुड़े रही है हमारे साथ दिवक आपने पुछवा मागू चुके जे रिते बढ़ोच आली रहो चाने जे रिते वाता वरान गर्मा ही रहो चे क्याक ने क्याक सुरत्थी सरु थायलू राजकारण होटल अहां आती है जोवा जे तो आने त्या पन एक होटल उपर जैने चोटी गई छे नजर। दिपक आपने जोवा जे ये के घणी वार सत्ता नी अंदर आहू बदू बंतु हाई चे तो शुचे चितार। ऐल सिंदे जे रंणीती अपनावी छे तो क्याक ने क्याक एवा पन प्रश्नो ठाय के जे प्रकारे क्याक ओदव ठाकरे नी बीदर कारी छे पाछी सिंदे क्याम नाराच चे सिंदे क्याम सूरत त्यमने जउब पड dene давно सूरत दारात्य द्यात्य Hosoda जया तो थी SC. कोई कचास रही गई शे तोलाज सफ़ान थारासभव्यों कर ताज मिट शें मिटिंग तो शती मिटिग पर रहरे लिदा और त्यार बात विश्वासमा लेई अने त्यों सूरत पहुंचया तो सिंदे पन क्याक ने क्याक आपके पास आना चाहूंगा जिस तरह से एक लेटर लिखा गया जिस तरह से अपनी नाराज की यहां पे उन्होंने दिखाई जिस तरह से दिखाया कि हम इस तरह से नाराज है हमें यहां पे यहां पे थोड़ी तकलिफ है और उसको लेके पूरा एक लेटर जारी हुआ ललन सिंगी पूरी पूरा हिंदुस्तान जानता है पूरी दुनिया जानती है कि ज जब ये लेटर बहार आया, तब बहुत सारी जो चीजे थी, वहाँ पे खुल गई थी, लोगों को पता चल गया था कि कहीं न कहीं, सिवराज है, वो कहीं न कहीं, कहां पे चल रहे है, कौन है, जो किस तरह से उनको डाइवर्ट कर रहा है, कहीं न कहीं, कहीं न कहीं, एक ऐसा माहुल बन रहा है ललन सिंगी कि जिसकी वज़े से यह आगे बढ़ रहा है क्या कहेंगे उसके बारे में हाँ मैं यह कहना चाहता हूं कि एकनाथ सिंगे साफ का साफ कहना है और उनके साथ जो उनके समझ तक भीधाय गौहाती के इंदर हैं उन्होंने कहा है कि एंसीपी और कंग्रेस वाले तो बहुत आसानी से उद्धाव ठागरे साफ पे मिल लेते थे जिसी भी बादचीत का अजित की जब उनके पुत्र अजित के ठागरे ही तो हमें यह बोला गया कि आप इनके साथ नहीं जाएंगे हमें इस बात का बहुत दुख है कि हमारे को इस पर से रोग और पाधा पहुंचाने का क्या सोच का मैं एक बात कहना चाहता हूं कि यह जो सिंद्ध स्राव हैं य जा रहे हैं लेकिन ऐसा समय हुआ कि पहले बार सीशेना के अंदर उनके परिवार से सीदे उधर ठागरे साथ मंत्री के तौर पे अस्थापिश होगा मैं यह कहना चाहता हूं कि जो पाल ठागरे साथ का जो सिंद्धान था जो उनकी निती का वजूद था जो हिंदुत का उनका सोच था वो लगवट M.C.T. और कॉंगरस के साथ जब इनकी साजेदारी हुई तो इसमें कोई शक नहीं कि इनकी हालाद साफ नदर आने लगी कि साफ ये अपने नितीगत जो इनकी स्था की जो इनकी सिद्धान थे लगवट सत्था के कारण वो हट चिके इसी का फा ने काफी जूरी बना चुक है लेकिन कहते हैं कि राजीतिक संभावनाओं का सेल है समय को देख रहे थे अब उन्होंने जो आज एक संदेश दिया है गोहाटी में कि हमारे साथ रास्तिय सक्थी है वो साथ है रास्तिय सक्थी कोन है भार्तिय गंगा पाज और अभी जो वह साथ आकड़ा बन रहा है उसमें करीब ये बहुमत से 20 अंको से 20 विढ़ायकों से आज़े हैं और चो उधाव ठाकरे साथ की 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 के है वो लगबत मिजरखी से 30 तीशे चल रहा है तो मैं एक ची बताना चाहता हूं कि इतना भी श्रत पोवार्शा या कॉंग्रेस हालाटी स ब्यान से कॉंग्रेस में अपना तपनी मच चुका है उनको भी कुछ आंकरोस वाली ब्याने एक दिशे के उपर अरोप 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 प्लूब हो चुकी है लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि जो आज पर गोवर्नर साथ को वो भेज रहे हैं उसमें एक दम इंडि तरे साथ लगातार यह बोल रहे हैं कि आपको हाथी से आओ हम से मिलो और हम आपको इस्टपा दे दें उसका एक ही कारण है कि वो चाहते हैं कि किसी तरह से लोगों के बीच में एक मनोभावना क्यागित हो जाए और बाल ठाकरे साथ के यार में हमारी जो शर्कार है इसी न देना कि आप धीरे धीरे वो एक नाथ सिंदे साथ के तरफ अपने आपको जुकाओ साफ नजर आ रहे हैं और उद्दो सरकार के पास पहमत है ऐसा पवार साब हो रहे हैं जो कि महारास्ता के सबसे बड़े और भारत के मानने जाने नेता हैं हाला कि ममता बने जी उनके हो चुकी हैं लेकिन राजीती में तो ये चलता रहता है राजीती बोरते संभावनाओं का खेल है और जब संभावनाओं का खेल है तो सिंदे साथ के ब्यान से साफ है कि वो कहीं न कहीं पूरी तोर पे ये ससक्त हो चुके हैं कि बीजीपी हमारे पीचे है और बीजीपी व आपने इस सप्टा के तरफ पैसे बढ़ना है वो फूख फूख के आगे बढ़ रही है और पवार साथ ने तो एक ऑप्शन दिया भी था कि सिंदे साथ को मुक्मंति बना दो लेकिन सिंदे साथ के दिया है कि हमें इस अधारी के साथ नहीं जाना तो कि हमारे खाकर्टेस हजीर पवार साथ के बचाओं में लगातार उतर रहे हैं मैं एक चीन बताना चाहता हूं कि अब समय महारास्ता सरकार का एक से दो दिन में बहुत साफ होगा चाहे इतनी भी जोड लगाने लेकिन ये बात साफ है कि अब उद्दाव ठागरे साथ को चाहे कारकर्टाओं का उनके पास हुजूम है मुंबई हो या महारास्ता के कई चेकरों में लेकि अब उन्हें अपनी पार्टी में अपनी टाकत को बचाना भी पोड़ा असंबह सा लगता है क्योंकि एक नाथ सिंदे उन्होंने पूरी तोर पे खाने का सिशेना खाने का ठाकरे किस तरह का पोस् वो हमारे साथ हैंगे लेकिन मैं मुवी करता हूँ कि ऐसा उमीद करना गलत है राजमीती में यार कीजिए हुजवल साब भी एक बार इन से बिद्रोग किया था नराहिन राने साब में भी किया था लेकि इस बार का ज्रो एक नाथ जिंदे का अलगावपन है वो एतिहासिक है और बहुत दोजी समझी है उन्होंने आयोद्या खांग राजमीती में से हटना सब कुछ उद्धव ठाकने साब के विरुद उन्होंने पत्र के द्वारा जानकारी देगी है अब मैं भी करता हूं कि अब जो भी होगा लेकिन एक नाथ सिंदे अभी पुरी तोर पे दिपक जारे वाद करवा जही है जारे एक पक्स मजबुत था जहे त्यारे बीजो पक्स क्याक ने क्याक टूटतो हुए उद्धव ठाकरे विशे जी आपने जणाविदू के उद्धव ठाकरे जे चे तेमने एन्चिप साथे और कॉंग्रेस साथे गठबंधन करीने सरका बदार बनाए ये एल्यान मुख्य मंत्री पद हासल करी होतों टो ये प्रकारे तुमनी ये पार्टी चे शिवशे ना बाला साहीब ठाकरे नी जे विचारदार आती हिंदूतोवादी विचारदार आने लोकों थे पार्टी साथी जुड़ाया था पारां तो क्याक ने क्य टेमनी जे विचारदार्हा थी ते हिंदुत्व वाधि विचारदार्हा आती अनने λोको मात्यारे यू एवा प्रस्टु थे रह废चे प्रकारे हिंदुत्व वाधि विचारदारा तेमाहती पाटी नोज विचारदност been गायब थाई रहे हो छे पारंतु तेम चेता उद्धव ठाकरे आजे पोते जे वीडियो मा जे संबोधन करुछे त्यामने करुछे क्यों पोते एक हिंदुतोवादी विचार ने वरेलो छू आने शिवशेनानु जे विचार दारा चे आजी पनक बन चे तो क्याक ने क्याक आजे लोको मा जे चाप भी ताई छे त्याने लेने त्यमने पूता नी पार्ति नी चाप बचाओ माटे करवाने जरूरीया छे त्यों लोको मा चर चाहर हो छे जी लेलन सिंग जी आपसे पूछना चाहूंगा कि जिस तरह के राजनीती पूरी दुनिया में होती रहती है राजनीती पहलू है ऐसा है कि अगर हमारे पूरे देश को चलाना है तो राजनीती is one of the best that from where you are standing और वहां से आप राजनीती करते हो लेकिन कहीं ना कहीं कभी ना कभी कुछ ऐसा हो जाता है कि जो राजनीती के जो पल्लू होते हैं वो बैलेंस नहीं कर पाते और वो बैलें मैं यह कहना चाहता हूँ कि भारत दिन्या के माने जानने पजातंती परनाली का एक भारन है जिसको दिन्या देख के और यहां से बहुत कुछ इसकी है लेकिन यह हमारा दुरभाग्य है कि भारत के अंदर कई राजितिक हिरो वदल ऐसे होते हैं आया राम गया राम कई कि जब कोई राजितिक डल या नेता अचानक निटी और सिध्धान को छोड़कर और कोई एक नया मार्क के तरफ आगे बढ़ता है तो आम जनता के अंदर भी एक तकलीफ या उसे एक सक्षी भावना पैदा हुआ मैं ये मानते चलता हूँ कि राजिति में ये होना जायज भी है लेकिन केवल अपने स्वार के लिए हर राजितिक डल अपने नेताओं के साथ इस तरह की ब्यान बाजी करता है जैसे मानो परजातर उनके पॉपिट में ऐसा नहीं है अगर कोई ये बोलता हो कि ये जो महारास् राजितिक समय करने लट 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 पीजीपी करवा रही है या कुछ औने जा रहा है वह इसलिए हो रहा है कि राज्ट्रपती चुनाओं में इनके पास वोतों की कमी है ये तो कोई यहाम आद्मी भी समझ सकता है मामता जी ने इस तरह का ब्यान किया है मैं समझता हूँ ऐस का कुछ वो ब्यान दे रहे हैं मैं ये चीज़ कहना चाहता हूँ कि जब ये हमें मौक्ता है कि दो तिहाई अगर किसी जहल से अगर कोई एक अलग नेता बना लेता है तो उसे आप चाहिज मानना है तो फिर एकनाथ सिंदे साहब के पास आज पास उनके पास साफ नजर आ 106 बीजीटी के पास नजर आ रहा है 20 जो है अज़र इनके पास करीब 20 बहुमत से ज़्यादा हो चुके हैं अज़र संजे राओ जी कह रहे हैं कि 20 से 25 अभी 25 से 30 ये विधायक जिसको जबरदस्ती अपड़ा हुआ है वो हमारे संभक में हैं मैं समझ नहीं पा रहा हूं कि प्यानों को इस तरह से अपने अपने प्राइजे के लिए ये क्यों गोला जा अगर राजीती हो रही है अगर ऐसा लगता है तो बड़ा सदन फ्रोर है जहां पर ये सब कुछ के लिए होगा कि किसके पास मेजिरिटी है और किसके पास नहीं है सत्ता के नए समी करन के लिए वहां सदन में तो आना ही है लेकिन अब यहां महारास्टा में एक समस्या ये होने जा रही है कि यहां लाइन आउडर को भी बहुत ज़्यादा सब्सक्राइब के साथ वहां की जो पुलिस बिवस्ता है उसको करनी पड़ीगी मैं शिब हो रहा हूं कि जो सीव सेना का जो प अपने आप को उनके संदेश के उन साथ बहार निकलते थे या बंद हो जाते हैं आज हो हालात नहीं है लेकिन अपने अपनी ताकत की आजमाईस के लिए अधारी हो या नई सियोसेना का केमा हो और सबी लोग अपने मजबूत बजूद के लिए उस भी तारिकताओं को उसक और उनके मनोभावनाओं को मतलब अग्रिशिक कर सकते हैं तो पुलिस अलर्ट है और ठाइस साल के बाद जो बीजी भी है वो भी तेज हो चुकी है और आपको पता ही है कि महारास्टा के विधान परिशन में जो चुना हुआ उसमें जो हटनाविस साहब हैं उन्होंने कहता हूं कि रास्टा में भी उन्होंने 123 बोट पाए ते सभी बातों को समझना पड़ेगा कि जो भाती जनता पाती है वो अपने आपको धीरे उस सच्छा की तरफ आगे बढ़ने की क्यारी में अब यहां बात चल रहा है कि लाज में मुक्म मंत्री किसका हो अगर बीजी और यह एकनाथ साथ की सीशेना का जो जो है वो दोनों में से तो यहां भी बात चल रही है कि उक्मुक मंत्री के तरफ पे सिंदे साथ अपने आपको मानने के लिए तैयार हैं लेकिन वो किसी भी आलत में अधारी के साथ अपने आपको समावेस्ट नहीं करेंगे चुकि उ एकनाथ सिंदे साथ का जो चानक के और सत्रंडी का चाल है वो हर तरह से बहुत सत्र है बहुत तरीके से है और उन्होंने अपने पीछे राश्ट यह सकती जिसको हम बीजीपी बोल रहे हैं वो पुरी तोर से मजबूत है और उनका हिसाब से एक सो तिरसक अभी एकनाथ वो सकता के नए समी करन को पकर सकते हैं इसमें कोई सक नहीं अब केवल ब्यान बाजी चलेगी और समी करन को उलट फिर करने की कोशिस भाला साथ ठाकर के नाम से उद्धव जी का होगा लेकिन उद्धव साथ अपने पुत्रमों में बहुत सी अपनी चाल में बाधा ले एकना सिंदे किसी भी आलत में PGP को छोड़के किसी के साथ अपने आपको अजस्ट नहीं कर पाएंगे क्योंकि यह राजिती का एक सच है इसको मानना उनको पड़ेगा जी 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 बहुत अच्छी तरह से सब्जाय लेलन सिंग जी आपने दिबग आपनी पासे आवा मांग अगे जाना तको छे जी आरे रेडिसनली होटल यहनी बार एक बीजी परिस्तिति जो आ मानीची टीमसी ना नेताओ धना उपर उत्री गया चे आने जणावि रहा जे अने भाजपनो विरोत पन क्या करी रहा चे नियामनू क्या हूं एव उछे के अमे आ वीशे ने लईने लोक्षाही खत्रा मां थे लोकुडय खत्रा आचे तो टीये फ्राज़ेदेनरजी तुम्ताब एनरजी जेए टेमने बीजेपी साथ ही खटराग चाले ठिए राद निती मा बीजेपी अनने टी-मसी सामसामे घे तो आप ने तकनो लाब गया पना राद निती प्रकार ए टी-मसी ना विरोत करी रहा छे तो बूत्कार मा पन ममता बनर जी ऑने बीजे पी साम सामे होगा नूँ पन सामे आविउति visa अथारे पन चीये प्राकार नी रादनीती तो रादनीती नो लाब लेह रुया होगा नूँ पन लोको मा चरचा रही है शे जी जो दिपक वाट करवा जईए तो राजनीती एक एवी वस्तू छे के जेना कारण कदाच आ राज्य होई के आ देश होई के दुनिया होई राज नीती निं अंतर थी घणू बदोँ शिखवा जेऊ पण हुआ पन्यों सिखCarini बाजू होएचे दिपक यह आ राज नीती माँ पन सिख how we back क्याक नेक्याक जोवा जईये तो एक बाजू सर्रल रीते चालती राज नीती जे आड़ी वरस नूँ शासन कदाच सिवसेना नूँ चाली रविवतू सरस्रीते कोई व्यवस्ता नोव भावने क्या एक अशूद ने सरस्रीते एक व्यवस्ता चाली रवेचे आ बद्धानी वच्चे ज्यारे दिपके केवी परिस्तिती आवेचे के ज्यारे एक एओ जी आपने जनाविदयों के जे प्रकारे महराष्टनी रादनित्ती मां गरमाओ आवेचे ते कई सकाए के पहली वर नथी देश भरमा अलग अलग राज्यों मां के कोई पन जग्यार रादनिती मां आ प्रकार नूँ परिवर्तन आवतूर होई छे रादनिती नूँ नाम अपने नेताव पोतानी रादनिती करी आ प्रकार नुँ ठत्तु आछे परन तमने जनाविदयों के भुत्कार मा अटल भी हारी वाजपेई जीनी सरकार पन आरी त्या रादनिती नो भूग बनिया अटे आरे त्याम ने कई अतू के अम्में रही है के ना रही है पर देश रहो जोई है तो जे प्रकारे रादनीती थे रही चे तो एनी जग्याए चे पर लोको ना प्रश्णो आ प्रकार नी घट्ना उमा भूलाई ना जाए ते पन विविद राजकी पक्सुए जोव रही हूँ कि प्रकार अतियार आ घट्ना पर लोकोंनु ध्यान चे और मानी लेकर भय जे प्रकार यात्यारर स्थिती चे तो उडव सरकार सबसे पहले तो यह जानना चाहूंगा विक्रम सी जी के जिस तरह का ये पॉलिटिकल पुरा ड्रामा चल रहा है तीन दिन से पुरा हिंदुस्तान एक जगा पर आके अटक गया है पुरे हिंदुस्तान की नजर एक जगा पर आके अटक गये लोग देखना चाहते हैं कि क्या हो रहा है क्या बताएंगे उसके बारे में लुक्तान इसा ही देखने को सबको मिल रहा है हम सबको जो दिख रहा है मुझे लगता है कि वैसा है नहीं जिस तरीके सामें ये लग रहा है कि सेशना में तो पार हो कि आ है एक बड़ा बड़े नेता जो है विदायकों को लेकी महाँ चले आरे लेकिन अगर हम आइनूट् उद्धायक के लिए उनकी खिलाब कुछ नहीं बोल रहा है वह एकना सिंदे जी बी उद्धाव ठाकरे या से उशेना की खिलाब कुछ नहीं बोल रहा है भाजपा मूझ दर्शक बनके अभी देख रही है तो अंदर खाने दिखिए इसमें दो तीन बातें हो सकती है पहली तो अगर अचानक वो उनसे बड़ बंदन तोड़ते और उसके बाद यहां सरकार बनाते तो एक जंता में भी गलत संदेश जाता है दूसरा यह थोड़ा संभव भी नहीं पाता कि दूसरी तरफ शरत पवार जैसे बड़े राजनितिक चड़क कहे जाते हो राजनित के वो है है और अभी भी और दूसरी बात यहीं कि अभी जो एक ना चंदेश जी का अग्मी वगावत चल रहा है वह कह रहेंगी वीडियो भी जारी करता है फोटो भी जारी करते हैं अब इसमें देखिए मुझे जो अभी तस्वीर समझ में आती है वो यह तस्वीर समनितिकि शीव फैसले लेने वाले आने जाते हैं और उनकी जो हर पार्टी में अच्छी पैट है अन्य पार्टियों में भी उनकी अच्छी पैटर उनकी उनका रेस्पेक्ट हर पार्टी के बड़ेनेता करते हैं तो अगर शरत पवाद लास्ट मुवेंट पर कोई बड़ा दाव ना खेल दे तो उझे जो देखने को मिल रहा है वो यही देखने को मिल रहा है कि शुशेन औ कहीं एक प्री प्लान भी हो सकता है क्या कहेंगे उसके बारे में जिल एलन सिंग्टी बटाना चाहूंगे चेवेंजर फणाविश्टी बेली आखर और जो उद्व ठाकरे साहब हैं उनकी जो एस्टेंट में जरा रही है वो चूट है इसमें जो रहा है अब जो ताज है वो 163 का जो इस्टेंट इंडर साफ और वीजी पी और जो अधर्स के साफ वो हटी में नजर आ रहा है अब एक जिस और लोग का जहना भी बहुत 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 ही है कि जो तरत को बाती है वो बहुत धिकज नहींता है आरत के मानेश्वे एक राजूती की जिए है अब इस पड़ाओं में वो चारहें कि मैं इस गोटी को अपने कभ्जे में कर लूँ और यही करण है हर तरफ से बात बहुत है कि चाहे सिंदे साथ को मुखम्टी बना देगें चाहे उनको बुला के उनको ौबासाथ आगरे के नाम पे अपना बना लो और हर बात यही बो कि साथ हम नोर के उपर पूरी तोर पे अपनी किस्टी किलियर कर देंगे, क्या थेरा विजायक लेके उज्जाव ठाकरे साथ अब इस देना को कोई मज़िकी दे सकते हैं, नहीं, अब सरक्कार बनाने का रास्ता साथ में जरा रहा है, कि ठनाविक साथ, जेवंदर साथ के अब एक चीज और है, कि अभी भी गुहाती में विजायकों का पहुंचना है, क्या पता है, तो बेरे तक कुछ और विजायक वहां पहुंचना है, और अगर दुनिया का नियम है, तक हाजमी कंदोर परने लगता है, तो जो लोग हैं, उसका साथ भी छोड़ते जाते हैं, और उद्धर ठागरे साथ के जाते हैं, उन्होंने बहुत ज़्यादा अपने लोगों के साथ, फेस तू फेस, अपनी जमीनी अस्तर पे मिलने की कोशिश की ती, वो ज़्यादा से ज़्यादा पर्चूल और घरों से अपने आदेशों को पारिद करते रहें, और एक जगा वो साथ मिज़र आ गया, जिस पत्र में उन्होंने शिंदे साथ के ग्रूप में लिखा है, कि आपने हमें अध्या जानने से रोका, हमें एक बेतर मौके को पाधाप पहुंचाने का कोशिश किया, इसमें हमें लगा कि आप हमारे साथ कोई ने कई दो तरह की सोच रखते है और इसी का कारण है, और दूसरी बात उन्होंने का, कि आप तिन सो सतर में और जब सर्जिकल अटाइक हुआ, और जब किसी मजार के उपार और अरंजियक का कोई आया, और वो आपको किसी माने में कमरतन दे लिया, किसी बिदान पर्शम में और रास्वा में, आपने उसको कर लिया, यह सब चीजें, पाला ठाक, जाए साब के निती और फिदान के खिलाफत है, अब हम किसी भी आलत में अपने पाला साब का निती और फिदान और हिंदुत्यों का जो हमारा समझ आ है, उसके उपर चलेंगे, और हम इस रास्टिये टाकत के साथ, जो की पीजी एकनाथ सिंदे साथ के साथ, जो 40 बिधायक वार्टी में हैं, उन्होंने मार्ट पुसस किया, और केवल एक से दो दिन इस महारास्टा के नाम पे पूरी तोर पे राजिती होगी, और इसी राजिती में अपने अपने स्वार्ट के मार्ट पे हर राजिती डल आगे बढ़न की पोर्टिस करेगा, और याद कीजिए, कॉंग्रेस का क्रास बोटिंग महारास्टा के अंदर ये सभी डल गहरे हुए हैं, अपने वजूत के लिए, अपने सक में हैं, कोई भी दूसरे के लिए अपना नुपसान नहीं कराएगा, और यह तारण है, पूरी तोर पे अभी कमजोर नजर आ रहे हैं, जी, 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 विक्रम सी जी आपके पास आना चाहूंगा, जिस तरह से महरा से रातनिती शुरू ही, गुजरात में सुरत में आयी, गुजरात से गुवाहाटी तक पहुची और जब जैसे जिस तरह से ललन सिंग जी ने बताया कि जहाँ वह आपको सवाल में सुनने ही बाश है इस तरह से ये राजनीती शुरू हुई कहीं ना कहीं माहराष्ट मुंबई से राजनीती शुरू हुई वो राजनीती पहुंची सुरत सुरत में जब विदायकी खट्टा हुए और सुरत से सिधा निकल लिए गुवहाटी की तरफ तो जै ऐसे जितने विदायक लेके आए थे उससे ज्यादा विदायक बढ़ गए और दिन दिन ये तीन दिन तक ये विदायक बढ़ते ही जा रहे उसका क्या काराण हो सकता है क्या कहेंगे इस राजनीती के बारे में आप है कि दो कि है कि अगर पहले का कि जैसा हमको तिक राभ ऐसा हमेशे होता नहीं देखे अगर सीथा सीथा ये मसला होता कि 42 विलायक कि इसी नेटा के पास हैं तो बिल्कुल बिजै पी और वह बार बिलाके रह इनके ठीठ हो जाएंगे और ने की सरकार आराम से बन लेकिन ऐसा बिल्कुल रूनी तोर पर ऐसा नहीं है कि उसमें अभी बहुत सारे बाते बाकी हैं कि अगर सरकार बनती है तो उस स्थीति में किसे को क्या मंतरा ले दिया जाएगा कौर मुट्मंत्री होगा तो यह सारी वाते जो है अभी सब का डिसकेशन चल रहा है और इन सब जब तक दोनों पक्षों वे जो से उशेना के लोग हैं और रोकना चाहूंगा आपको विक्रम सी जी तो ये क्या कारण हुआ कि जब वहां से निकले तो थोड़े थे फिर थोड़े थोड़े करके इकटा हो रहे क्या ये ये प्रपाव हो सकता है कि जैसे वहां पे बहुमती बढ़ रही है उसको देखके लोग जा रहे है या ये सिवराद जो एकनाच सिंदे है उसका कोई पावर है या फिर दूसरी कोई वज़ा है कि जिस वज़ा के कारण जो पहले नहीं गए थे आज वो भी वहां पे जा रहे एमे ने तो जा रहे दो एमपी भी वहां पे गए उसका कारण हो सकता है? अब ही तो इनके सर्कार में देखना है? क्यूंकि कुछ नो कुछ उसको लाब वहां से मिल रहा हुता है. सर्कार में होने के बहुजूद भी अगर इस तरी के पगावत देखने को मिल रही है. बिल्कुल इसके पीछे कुछ और भी वज़ेंगे हैं, जो हमें आपको सामने सतही दोर पे नहीं दिखने हैं लेकिन वजहें इसमें बहुत सारी वजह हैं और उन्हीं वजहों को वजहों का निराकरण अभी अंदरूनी दूप से जो बड़ी पार्टियां हैं बड़े नेता हैं अपने बात्चीत पर सुलगा रहे हैं और जब ये सुलच जाएंगी जब इन बात्चीत इनकी खतम हो जाएगी तब ये आम पटल पर इन बातों को लेकर आएंगे तब हमको और आपको मेंडिया को आम जनता को सारी बाते बता चलेंगी कि आखिर ये माजरा क्या था और अब किसकी वाकरी में सरकार बनने जाएं तो उसके ब सकतर घ्कराइं करते हैं कि हमने जिसको चुना है वह अची तरह से निभाएगा और उसको लेकर हम अपना जो पूरी लगी जब व्यवस्ता का ही एक बाग जिस तरह से डगमगाया हुआ लगता है तो विक्रम सिंग जी एक जो मतदार है आज का वो मतदार क्या सोच रहा है वहां का तो आम जन्मानस जो है निए रिक्षा के लिए वोटिंग करने के लाइब भी ठीक कह रहा है कि वो लाइन में लगता है वोट देता है वो सोचता है कि मैं अपना विरायत चुन रहा हूं फिर ये अपना मुखिमंत्री चुनेगे सरकार चुनेगे लेकिन वाकई में वो जो आ यहयुद से हमेश्क थगा ही यह रिखर नहीं का चुना बहुता है क्यों गई आपके साल हो जेखरा है पूरी कवाया दिन की सरकार बचाने में रहती हैं सरकार चलाने में रहती हैं तो बिलकुल इस तरीके की तस्मीरे जो है ata को जहोंगा एक अमध्दार है जो एक आम उमद्दार को क्या फिलिंग होती है क्या कहेंगे उसके बारे में नहीं नहीं हो रहा है और क्यों नहीं समझ में आएगा पढ़ेली के लोग है युवाओं का भारत है आप भार के किसी भी राज में देख यह परिवार बाद और यही परिवार बाद कभी कभी जो जमीन से उठे हुए कार करता और नेता उनको दबाने की जो परवड़ती और उनीके कारणों के कारण कभी कभी लोगों में एक आक्रोस और यही कारण है आज महारास्ता का यह समी चरण भीड़ता हुआ बहुत साफ हुनों ने लिखा है कि आजट्रे ठाकरे जी को अध्या बेगा और हमें नहीं जाने की हमें जबाब के साथ अभी नव सही जी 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 आप बिहार में आये उस्तर प्रदेश में आये हम लोग इस फंस का और के बात ही करें मीडिया एक जानुक्ता का एक बहुत बड़ा खेंद सिर्ट है क्या लगता नहीं है कि केवन परिवार कहीं कहीं चो पूरी परिवारी मंत्री मुख अगर हम यह बोलते हैं कि सरच पवार की बहुत दिकत नहीं है तो वहां भी एक समझ्या यह आ रही है अजीज पवार साथ को उनके बस्तब्बे को बच्चाने में वो उत्रे हुए है इदर आप देख दिए उद्धा उठा के जासा एक हिवा पुछ बन सकता है क्यों नहीं बनेगा राजनाजी हो कोई भी हो अगर उसका कुछ में चाबिल है तो वह नेता बनना चाहिए लेकि कभी-कभी ऐसा लगता है कि जाने और नहीं जाने जो हमारे मत जाता हैं जो हमारे तो बोतर हैं जिनके लिए देश्न पुजातंदिये परनावी असकभी से उनके साथ र लाजनीती हो रही है इस तरह की राजनीती अगर एक राजनीती अगर सभी राज्यों में होती रही तो कहीं न कहीं यह नुक्षान आपका है कही न कही ये नुक्षान मेरा है कही न कही ये नुक्षान छोटे से छोटे मगदार का है क्या कहेंगे उसके बारे में बिल्कुल देखे इस तरह कि राजनी ते अगर होती रहे जैसे कुछ सालों पहले मद्रपदेश में हुई फिर राजस्तान में इस तरह की कोशिश हुई पिर अभी महारास्टाय में हो रहे तो बिल्कुल इससे लोक्तंत का नुकसान होता है लोक्तंत में विश्वास रखने बिल्कुल नुकसान है और एक मानक इस्थाफित हो रहा है वह बोड़ा गलत इस तरीखे की राजनीत और इस तरीखे के देखे किसलिए चुने गये हैं उनको यह समझना चाहिए वो जा के आज युस् על हमें जान जाए कि बैठी हुए है कि आप सरकारों के गिराने बनाने के लिए ब्र किरिए आप अपने चेतर से इतने politics को किरेंट से आम जंता को आप आपको चुना था ये बिल्कुल देखने वाली लेकिन क्या कर सकते हैं कि ये दुर्भाग है और हम सब को इस दुर्भाग को सहना पड़े जाए जी पहले तो हमारे साथ चर्चा में जुड़ने के लिए विक्रम सी जी आपका और ललन सिंग जी आपका बहु जे उपरती कई सका है कि आ रादनीती जे ठही रेज़े टे जोई ने आ मादमी जेशे तेमना मुद्दा आपक ने क्याक रही जाए जाए जे आ रादनीत ना कार्णे घणू भुगव पड़ी रहुचिए तामें एमने कहु ए प्रकारे के वही जे प्रकारे होटलों मा त् आपी ने तेमने आप सुधी पहुंचा डिया चे तो क्याक ने क्याक रादनीत आवे पन रादनीती छोड़ी ने मद्दाता आवना जे प्रस्णों चे तेमने न्याय आप पोजुए जे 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 तो मुद्दावमा बस आटलू काले मलिशु नवाएक विसाय साते त्या पतारो के टीवी न्यूस गुजराती समस्या तमारी खबर अमारी नमस्कार